हेलो दोस्तों, आज की इस video में हम आपको बताएंगे कि दोस्तों हम Chrome browser पे Yt studio को कैसे यूज कर सकते हैं। इसके दोस्तों Full use के बारे में आज की इस video में हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों नॉर्मल जो Yt studio होता है, ठीक है, उसको यूज़ करोगे तो उसमें उतना फीचर्स आपको नहीं मिलता जितना कि दोस्तों आपको Chrome browser वाले Yt studio पे फीचर्स मिल जाते हैं। सो आज की इस video में हम उसे कैसे ओपन करते हैं Chrome browser पे और उसे हम किस तरीके से यूज कर सकते हैं, क्या क्या फीचर्स है, सारे कुछ आज की इस video में बताने वाला हूँ। सो प्लीज़ आप इस video को पूरा एंड तक देखना और video अगर अच्छी लगती है तो video को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना। चलो video को स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ से हम YouTube को ओपन करेंगे। YouTube को ओपन करने के बाद इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे दोस्तों प्रोफाइल का ऑप्शन आ रहा है। चलो हम इस पर क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पे your channel के ऑप्शन पे जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद फिर कस्टमाइज चैनल का एक ऑप्शन मिल जाता है, ये वाला, इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक कर लोगे तो यहाँ पे आपका YouTube studio open होगा Chrome browser पे। चलो वेट कर लेते हैं थोड़ा सा। और ये देखो गाइस, फ़ोन में आप इस तरीके से ओपन कर पाओगे। अब चलो इसके यूज के बारे में आपको बताता हूँ। यहाँ पे Full use बताऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे तो आपको अच्छे से हो सके नहीं समझ में, क्योंकि स्क्रीन छोटा है। मैं आपको लैपटॉप पे करके दिखाऊंगा, बट आप सेम चीज़ अपने मोबाइल फ़ोन पे भी कर सकते हो।
तो गाइस अभी हम आ चुके हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे और यहाँ पे दोस्तों आपको पूरा अच्छे से समझ में आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको चैनल कस्टमाइजेशन का एक ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, चलो मैं आपको ये बताता हूँ। ये भी लेआउट के ऑप्शन पे हम तो यहाँ पे नीचे हम स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो आप, पहले तो यहाँ पे चैनल ऐड कर सकते हो। जैसे कि चैनल बहुत से लोग को देखते होंगे कि अपने चैनल के नीचे किसी दूसरे का या फिर दोस्तों अपना ही चैनल ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखो ऐड सेक्शन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करोगे तो चैनल को ऐड करना है। तो यहाँ पे देखो मैं आपको बताता हूँ आप क्या करो, फीचर्स चैनल का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके दोस्तों आप यहाँ पे जो भी इसका टाइटल है, ठीक है, जैसे कि my channel या फिर फ्रेंड का चैनल, ये सब कुछ आप रख सकते हो। और यहाँ पे चैनल जो है, ठीक है, उसको आप सर्च कर लेना है। जैसे कि मैंने सर्च किया Prajapati Tricks मेरा चैनल, ये देखो ये चैनल आ रहा है, इस पर टिक कर देंगे। टिक करने के बाद डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो ये चैनल आ जाएगा। देखो देखो चैनल आ गया। फिर हम पब्लिश के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो ये चैनल पब्लिश हो जाएगा। तो चलो इसको डिलीट कर देते हैं। इसी तरीके से दोस्तों आप यहाँ पे वीडियोस को भी ऐड कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप ये करोगे। फिर ब्रांडिंग का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पे आप अपने चैनल का लोगो लगा सकते हो, यहाँ पे चेंज भी कर सकते हो, रिमूव भी कर सकते हो। यहाँ पे अपने चैनल का बैनर लगा सकते हो, इसको भी आप चेंज और रिमूव दोनों कर सकते हो। आप video में सब्सक्राइब बटन लगा सकते हो, कॉर्नर में लगाया जाए तो वो लगा सकते हो, या फिर अपने चैनल का लोगो भी लगा दोगे चलेगा। ये डैशबोर्ड का ऑप्शन है, हम इस पर आएंगे। आ, तो यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आपका पूरा चैनल का डैशबोर्ड है, चैनल यहाँ पे मैनेज कर सकते हो। चैनल एनालिटिक्स है, इस पर भी आप क्लिक करके देख सकते हो सब कुछ। कंटेंट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे हमारा video आ जाएगा, जितना भी video है आपका वो सारा video आएगा। सो, अगर आप किसी video को एडिट करना चाहते हो तो उस video पे बस आपको अपने बस उस video को क्लिक करके यहाँ पे पेंसिल वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक कर लोगे तो दोस्तों यहाँ पे तो ये देखो ओपन हो चुका है गाइस। हम यहाँ पे चैनल का टाइटल, सॉरी video का टाइटल दे सकते हैं, डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे थंबनेल ऐड कर सकते हैं, आप देख सकते हो। सेम आप मोबाइल में भी कर सकते हो, ठीक है। बस मैं आपको लैपटॉप पे इसलिए दिखा रहा हूँ कि यहाँ पे जो है गाइस मतलब आपको अच्छे से दिखाई देगा बड़ा बड़ा और सब कुछ अच्छे से समझ में आएगा। सो ये आप यहाँ पे कर सकते हो। फिर video को एडिट कर सकते हो, एनालिटिक्स चेक कर सकते हो। एनालिटिक्स पे क्लिक कर लेते हैं। बस आप इस पर्सनल video का एनालिटिक्स चेक कर पाओगे। ये देखो कितना व्यूज़ है, कितना वॉच टाइम है, कितने सब्सक्राइबर्स है। इस पे तो मेरे सब्सक्राइबर्स भी माइनस हो चुका है सात, और ये कितना रिवेन्यू आपको बना है सब आप यहाँ पे देख सकते हो। फिर यहाँ पे एडिटर का ऑप्शन है, इस पे जाओगे तो आप video को यहाँ पे एडिट कर सकते हो। सो यहाँ गे, गेट स्टार्ट का ऑप्शन आ रहा है, चलो मुझे नहीं करना है। फिर यहाँ पे आप video कमेंट देख सकते हो, नाइस video ब्रो, इस तरीके से आप कमेंट देख पाओगे। फिर यहाँ पे मोनेटाइजेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, तो अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तो यहाँ पे आप दोस्तों ऐड लगा सकते हो, ठीक है। सो चलो बैक आते हैं और भी मैं आपको यहाँ पे कुछ, फिर दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे फ़िल्टर का ऑप्शन मिलता है, तो इस पर आप क्लिक कर लोगे तो जैसे कि कोई video होगा कॉपीराइट क्लेम वाला, उसे, उसे भी आप यहाँ पे ढूंढ सकते हो। बस आपको सर्च कर देना है, जो भी आपको सर्च करना है वो कर सकते हो। फिर यहाँ पे मोनेटाइजेशन का ऑप्शन है, इस पर आप आओगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे आप, अभी तो मेरा चैनल मोनेटाइज है इसलिए इस तरीके से दिखाई दे रहा है। बाकी अगर चैनल आपका मोनेटाइज नहीं होगा तो आपका कितना क्राइटेरिया भी कंप्लीट हो चुका है वो देख सकते हो। फिर कॉपीराइट यहाँ पे ऑप्शन है, इस पर हम क्लिक कर लेंगे तो व्यू गाइडलाइन, मतलब यहाँ पे जो रहता है एक लाख के सब्स एक लाख सब्सक्राइबर होने हो जाने के बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाता है जिससे कि दोस्तों आप किसी दूसरे के video पर स्ट्राइक डाल सकते हो अगर आपका video use किया है तो वो सब कुछ आप यहाँ पे कर सकते हो। फिर यहाँ पे आ, मैंने एनालिटिक्स, हाँ एनालिटिक्स का ऑप्शन है, तो आप यहाँ से अपने चैनल का एनालिटिक्स चेक कर पाओगे। ये देखो, ये आप यहाँ से कर पाओगे। रीच देख सकते हो, यहाँ पे आप रीच चेक पर कर पाओगे, कितना इम्प्रेशन है, कितना क्लिक थ्रू रेट, व्यूज़, ये सारा कुछ यहाँ पे इंगेजमेंट पे आओगे। फिर यहाँ से आप इंगेजमेंट चेक कर पाओगे। ये देखो गाइज, वॉच टाइम हावर्स में है, आ, ये सब आप यहाँ पे कर सकते हो। थोड़ा सा कॉल करेंगे तो आ, ये देखो आपका टॉप video जो है वो सब यहाँ पे आपको दिखाई देगा। फिर ऊपर में ऑप्शन है ऑडियंस का, इस पर क्लिक कर लेते हैं तो दो, देखो गाइस यहाँ पे रिटर्निंग व्यूअर्स, ठीक है, सात सौ बहत्तर यहाँ पे रिटर्निंग व्यूअर्स है। और यहाँ पे देख सकते हो सब्सक्राइबर्स और प्लस सब्सक्राइबर्स, ठीक है, तो काफ़ी अच्छा है। और ये सारा कुछ आप यहाँ पे देख सकते हो, ये सब आपको पता नहीं है तो आप सर्च कर सकते हो यूट्यूब पे। वैसे गाइस जहाँ पे ज़्यादा डार्क है वहाँ पे आपका जो व्यूअर है, ठीक है, वो ज़्यादा ऑनलाइन आया था, तो आप ये चेक कर पाओगे यहाँ पे। फिर यहाँ पे अपना एज वगैरह पूरा चीज़ यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, ठीक है। रिवेन्यू का ऑप्शन है, इस पे आओगे तो आप अपना रिवेन्यू चेक कर सकते हो, ये देखो। तो बाकी ये सब कुछ ऑप्शन था जो कि मैंने आपको बताया। फिर यहाँ पे ऑडियो लाइब्रेरी एक आ जाता है, इस पे क्लिक कर लेते हो तो आपको यहाँ पे फ्री म्यूज़िक मिल जाता है, ठीक है। तो वो आप यूज़ कर सकते हो। फ्री म्यूज़िक जो होता है अपने video में यूज़ करोगे तो ये यूट्यूब का म्यूज़िक रहता है, कोई यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं होने वाली। फिर सेटिंग का ऑप्शन नीचे में मिल जाता है, इस पर क्लिक करते हो तो आप यहाँ पे अपने चैनल का सेटिंग कर सकते हो। जैसे कि ये डॉलर है, इस पर आपको क्लिक करके, चलो मैं इंडियन में करके आपको दिखाता हूँ। ये देखो I N R Indian rupees, ठीक है। इसको मैंने क्लिक करके सेव कर दिया। सेव करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सेव हो रहा है, थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं, उसके बाद फिर मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो यहाँ पे हम चले जाते हैं। अब गाइस एनालिटिक्स में जाएंगे। एनालिटिक्स में जाने के बाद यहाँ पे देखो मैं आपको रिवेन्यू दिखाता हूँ। ये देखो गाइस पूरा इंडियन रुपीज़ में हो चुका है और यहाँ पे आप सब कुछ देख सकते हो, ठीक है, कितना अर्निंग है ये पूरा इंडियन रुपीज़ में आपको दिखा देगा। तो ये सारा कुछ आप इस तरीके से अपने Chrome browser पे अपने YouTube studio को मैनेज कर सकते हो। दोस्तों यही video था, I hope आपको video पसंद आई होगी।
सो, इस video में दोस्तों इतना ही। video अगर अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।